बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग सब कैसे हैं? इंशाअल्लाह आप सब अच्छे ही होंगे। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन की रेसिपी। सबसे एक किलो हमारा चिकन है। हमने चिकन को अच्छे से धो के रख लिया है। सबसे पहले हम दो चम्मच तेल डालेंगे, इसमें थोड़ा सी काली मिर्च डालेंगे, एक दो लौंगें डालेंगे और एक डोड़ा डालेंगे हम इसमें डालें डालेंगे। और ये हमारा जब फूटने लगे तब हम इसमें तीन गट्टियाँ बिल्कुल बारीक कटी हुई इसमें प्याज डालेंगे और इसको अच्छे से चलाएँगे। हल्की हमें जब गुलाबी हो जाए तो जो चिकन हमने धो के रखा था इसको हम जब तक भूनेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। हमें इसे अच्छे से भूनना है। हमें इसमें जब तक भूनना है जब तक कलर चेंज ना हो जाए। इसमें हमारी प्याज भी भुन जाएगी और हमारा गरम चिकन भी अच्छे से भुन जाएगा, यानी कलर चेंज हो जाएगा। जब हमारा ये हमारा चिकन इस प्याज ही में तल चुका है। अब हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी एक चम आधी चम्मच से कम हल्दी डालेंगे और दो चम्मच हम इसमें सूखा धनिया डालेंगे। दो चम्मच इसमें हम सूखा धनिया डालेंगे और इसको बिल्कुल धीमी जब हम मसाले डालें तब हमें बिल्कुल धीमी फ्लेम करना है, क्योंकि हमारे मसाले कहीं जल ना जाएँ। और इसको हमें तीनों चीज़ों को, तीनों मसालों को डालकर हमें इसे अच्छे से चलाना है। इसे जब हमारा ये चल जाए तब हमें इसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डालना है। अदरक लहसुन का पेस्ट डालना है और इसमें हमें थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से भूनना है, क्योंकि हम प्याज छौंकते में डाल चुके हैं। आप चाहें तो अदरक लहसुन के साथ एक गट्टिया प्याज भी पीस सकते हैं। ये हमारा कम है तो इसीलिए हमने इसमें प्याज नहीं पीसी। और इसमें हम तीन से चार खड़ी हुई जो सूखी हमारे घर में मिर्ची पड़ी रहती हैं वो हम डाल देंगे इसमें। हो तो डालें, ना हो तो आप स्किप कर दें। और इसको हम चलाएँगे अच्छे से और इसमें स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे और पत्ते डालेंगे और इसमें हम दो चम्मच दो चम्मच या एक चम्मच दही डालेंगे। बिल्कुल हमें दही जब डालना है, बिल्कुल जब हमारी फ्लेम बिल्कुल हमें धीमी करनी है, क्योंकि तेज़ आंच में हमारा दही फट जाएगा। हमें बिल्कुल धीमी फ्लेम कर कर एक से दो चम्मच दही डालना है धीमी आंच में और इसको बिल्कुल जब तक चलाना है जब तक इस दही हमारा मिक्स ना हो जाए और इसे हमें बिल्कुल धीमी फ्लेम पर भूनना है। ये हमारा भुनकर तैयार है। अब हमारा चिकन भुन चुका है। हमें इसमें एक कप पानी डालेंगे और इसे बिल्कुल धीमी फ्लेम में गलने के लिए छोड़ देंगे, क्योंकि ये हमारा कम है इसीलिए हमने कम पानी। ये हमारा चिकन तैयार है। आपको हमारा वीडियो पसंद, आप अब अब हम प्लेटिंग करेंगे। आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें और कमेंट करें। Thank you.